मटन की बहुत ही मज़ेदार सी स्टार्टर की रेसिपी बनाते हैं आज, मटन तंदूरी टिक्का। इस रेसिपी का वैसा ही टेस्ट आएगा जैसा हम रेस्टोरेंट्स या ढाबे में खाते हैं। तो ये रेसिपी बनाने के लिए पहले मटन को पका लेते हैं। एक किलो मैंने Boneless Mutton लिया हुआ है, जिसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। इसे डाल लेंगे प्रेशर कुकर में। एक मीडियम साइज़ की प्याज है, इसे रफली चॉप करके डाल लेते हैं। एक बड़ा चम्मच भरकर लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक मटन के हिसाब का डाल लेते हैं। करीब डेढ़ चम्मच मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी डालेंगे, करीब आधा कप। मटन का अपना पानी भी छूटेगा और इस पानी में मटन पककर अच्छी तरह से रेडी हो जाएगा। ढक लेते हैं प्रेशर कुकर को। चार से पाँच सीटी आ जाए तब तक मटन को पका लेते हैं, मटन के सॉफ्ट होने तक। मटन पककर रेडी हो गया है, ढक्कन हटा लेंगे। अगर आप देखें कि थोड़ा पानी इसमें रह गया है तो फ्लेम को हम हाई कर लेंगे और सारे पानी को सुखा लेते हैं। मटन का सारा पानी सूख जाए, इसके बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, फैला लेते हैं इसे और इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं। अब तंदूरी मटन टिक्का का मसाला बनाने के लिए आधा कप दही लेंगे। ये गाढ़ा दही है, आप चाहें तो दही का पानी निकाल कर भी ले सकते हैं। सरसों का तेल इसमें ऐड कर लेंगे तीन बड़े चम्मच भरकर। आधा चम्मच लेंगे हल्दी का पाउडर, एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच भरकर ले लेंगे धनिया का पाउडर, एक बड़ा चम्मच भरकर लेंगे तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर और एक बड़ा चम्मच भरकर लेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। एक चम्मच लेंगे गरम मसाले का पाउडर, एक चम्मच डालते हैं चाट मसाला, दो बड़े चम्मच भरकर भुनी हुई कसूरी मेथी लेंगे, इसे अच्छी तरह से हाथों से मसल कर इस तरह से डाल देंगे। नमक डालेंगे बस ये मसाले के हिसाब का। एक चम्मच भरकर लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और सारी चीज़ों को अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इतनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि दही का सारा लंप निकल जाए, अच्छी तरह से ये मसाला मिक्स हो जाए। इसके बाद हमें इसमें डालना है फूड कलर। तो फूड कलर मैं लाल वाला ले रही हूँ ताकि रेस्टोरेंट और ढाबे की तरह ये दिखे। आप चाहें तो कलर को स्किप भी कर सकते हैं। एक नींबू का रस इसमें निचोड़ लेंगे। अब मसाला मटन पर अच्छी तरह से लिपट जाए इसलिए बाइंडिंग के लिए डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर भुने हुए चने का आटा। अब फिर से सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मैरिनेट बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें डाल लेंगे पका हुआ मटन। मटन डालने के बाद मटन को अच्छी तरह से मसाले में कोट कर लेंगे। मसाला लग जाए सारे मटन के पीसेस पर, फिर हमें इसमें कोयले का धुआं दे देना है। तो जलता हुआ कोयला रख लेंगे और थोड़ा सा इस पर तेल डाल लेते हैं, ढक देंगे इसे और इसे पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देते हैं। कोयले का फ्लेवर अच्छी तरह से मटन में आ जाए, इसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। इस तरह की ये बैम्बू स्टिक्स है जिसमें ये मटन को मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो मेटल की स्टिक्स पर भी मटन को डालकर पका सकते हैं। तो इस तरह से तीन से चार पीसेस इस पर डाल देंगे।
सारा मटन का टिक्का स्क्यूअर स्टिक्स पर लगाने के बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ा सा तेल पैन पर डाल लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें मटन टिक्का को पकाना है। अंदर से मटन अच्छी तरह से पक चुका है, बस हमें कोटिंग को अच्छी तरह से पकाना है। तो इसे पकाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अलट पलट करते हुए इसे अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। tandoori Mutton Tikka जब आप सर्व करें तो इस पर थोड़ा सा चाट मसाला और नींबू निचोड़ कर सर्व कर लीजिए। प्याज के लच्छे और हरी चटनी के साथ आप इस मज़ेदार सी रेसिपी को सर्व कर सकते हैं।